इंट्रोडक्शन करवा दीजिए बच्चों को, सिंपल है। आइए, आपका नाम बोलिए, एक एक बिटिया को आगे बुलाना, निकनेम बोलो, फेवरेट एक्टर बोलो, आपकी रुचि क्या है, दो चार पांच बच्चों को बुला लो जब पहला सेशन शुरू हो। Is it okay? और जो मैंने आईआईएम की एक्टिविटीज़ बोली, वो आइस ब्रेकिंग एक्टिविटीज़ यहाँ पर आप करवा दो कि आप क्या बनना चाहते हो, समवन के एवरीवन। तो उन बेटियों को लगेगा ये वाली आंटी थोड़ा सा प्रोग्राम वो धार्मिक तरीके से नहीं कर रही है, कुछ तो भी यहाँ पर अलग मिलने वाला है, वो माइंडसेट हो जाएगा उसका। अटेंशन स्पान इतना कम हो गया है कि बच्चे 10 मिनट में डिसाइड करते हैं कि यहाँ से निकलना कब है। आप में से भी उदयपुर के कई लोग ये डिसीजन लेके आए थे आज सुबह, बाकी बाहर वाले नहीं, कि ठीक है यार देखेंगे, नहीं तो घर आ जाएंगे, चाय के ब्रेक में जाएंगे, वापस आ जाएंगे, क्या फर्क पड़ता है। ऑब्वियस है ना, it is by default it happens. इसके लिए मास्टर ट्रेनिंग किसी शहर में करते हैं ना, बाहर इसके लिए करते हैं अपन कि सब सारे लोगों को बाहर से बुलाते हैं, इसके लिए कहीं जाए नहीं वो बाहर। उदयपुर यदि घूमना होना तो अलग आना पड़ेगा, अभी तो सिर्फ पर्पस क्या है हमारा। कई लोगों ने प्लान किया होगा शाम को पाँच बजे के बाद वहाँ चलेंगे, छः बजे के बाद वहाँ चलेंगे। उदयपुर है ही शहर ऐसा। अब मुझे ये बताओ कि उदयपुर की झील से खुशियाँ मिलेगी कि बेटी के जीवन में खुशियाँ डालोगे तो खुशियाँ मिलेगी?
बेटी के जीवन में खुशियाँ डालेंगे।
अब आप समझदार हो, ज़्यादा बोलने की ज़रूरत नहीं है। Is it okay? जाना जरूर झील पे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट आपको ये पूरे वर्कशॉप को जो आप पूछ रहे थे ना प्रश्न का उत्तर यहां से मिलना शुरू होगा। टीचर के रूप में नहीं, पेरेंट के रूप में नहीं, फैसिलिटेटर के रूप में डिलीवर करना है। टीचर क्या करता है? ज्ञान बांटता है, बुरा मत मानना मेरी बात का। पेरेंट क्या करता है? सलाह देता है। फैसिलिटेटर चीजों को समझने का मौका देता है, समझाता नहीं है, समझने की क्षमता का विकास करता है। समझ, समझाता नहीं है। इतना इजी तरीके से इस फैसिलिटेशन को समझाना है कि उनको समझ में आ जाएगा कि फैसिलिटेट कैसे करना है हमको। We are not teacher. Teacher की क्लास में बच्चे पक सकते हैं, मम्मी पापा की बात को ना अनसुना कर सकते हैं, लेकिन फैसिलिटेटर की बात को, मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूं, बहुत बढ़िया समझ में आ जाएगा। मेरे को जवाब नहीं चाहिए, मन ही मन में सोच लेना। कितनी बहनों को अपने हस्बैंड से कंप्लेंट है कि वो घर पे टाइम पे नहीं आते, हम इतना फोन करते हैं, आप तो सुनते ही नहीं हमारी बात को। यदि ये कंप्लेंट 90% लोगों को रहती है, कोई 10% को छोड़ दो, ठीक है ना, जिसकी नहीं रहती है वो भाग्यशाली है ना। ये, ये कंप्लेंट नहीं तो दूसरी रहती, दूसरी नहीं तो तीसरी रहती। सबसे इंपॉर्टेंट कंप्लेंट रहती कि आप तो मुझे बोलते ही नहीं हो कि मैं अच्छी लग रही हूं। अब यहां पर है ना, आप टीचर मत बनो, यहां पर वाइफ मत बनो, या फैसिलिटेटर बन जाओ। फैसिलिटेटर क्या करेगा? आपको तो बोलने से कोई फायदा ही नहीं है, आप तो लेट ही आओगे, मुझे मालूम है। ये वाइफ करेगी। टीचर करेगा कि देखो आप टाइम पे आना, नहीं तो मेरे को गुस्सा आता है, ध्यान रखना आप। और फैसिलिटेटर क्या करेगा? देखो ऐसा है, आप यदि थोड़ा सा आधा घंटा जल्दी आओगे ना तो मुझे भी अच्छा लगेगा और बच्चों को भी अच्छा लगेगा। हो सकता है कि वो दूसरे दिन पहले दिन तो कंफ्यूज हो जाएगा, कुछ तो भी उसको साड़ी वाड़ी लानी है। अब क्लैरिटी से समझ में आ रहा है ना फैसिलिटेटर क्या होता है, टीचर क्या होता है और पेरेंट्स क्या होता है। पेरेंट्स क्या करता है, वो आया अंदर से आई पाँच बजे आवाज घंटी बजी, सुन जूते ठीक से रखना, मैंने अभी सफाई की है और शाम को काम वाली आने नहीं वाली है, बैग ठीक से रखना और हाथ धो के आ जा, तेरे लिए दूध तैयार है। ये पेरेंट। तो बेटी सिर खुजाती है कि वहाँ टीचर को छोड़ के आई, यहाँ प्रिंसिपल मिल गई, और यहाँ पर फैसिलिटेटर क्या रोल करेगा। वाह आ गई तू, गुड, बैग तेरा थोड़ा भारी लग रहा है ना बेटा, दे दे मम्मा को दे दे, भूख लगी हो ना तो बोलना दो मिनट मस्त एक दूध बना के देती हूँ। उसको लगेगा हाँ इससे बात करने लायक है ये, ठीक है। This is called facilitator. अब सारी बात समझ में आ रही होगी। मास्टर ट्रेनर्स उनके जीवन से जुड़े हुए एग्जाम्पल दोगे तो क्लियरली डिफाइन कर पाएंगे कि फैसिलिटेशन क्या होता है, टीचिंग क्या होती है और पेरेंट्स क्या होता है। मैं अच्छी लग रही हूं, अब उससे अपेक्षा मत करो, 25 साल हो गए अभी तक बोलना शुरू नहीं किया है उसने, अब उसको फैसिलिटेट करो। अरे आपको क्या, मैं तो वैसे ही बहुत ब्यूटीफुल लगती हूँ, फैंटास्टिक। कुछ आपकी राय हो तो भी अकेले में बता देना मुझे। दूसरे दिन तो वो आप बोलो, मुंह खोलो, उसके पहले ही बोल देगा कि भाई बहुत अच्छी लग रही है तुम। So don't try to become only, क्या करना है, टीचर ज्ञान बांटता है, पेरेंट्स सलाह देते हैं, फैसिलिटेटर हमारी समझ विकसित करने का मौका देता है। पूरे प्रोग्राम को पेरेंट बन के सलाह मत देना कि बेटा तेरे भले की बात कर रही हूं, आजकल जमाना बहुत बिगड़ गया है, बाहर जाए ना तो लड़कों से बात करे तो ध्यान रखना। वो पांच मिनट बाद सिर खुजाएगी, बोले यहाँ पर भी मम्मी को छोड़ के आई थी और यहाँ पर भी नई आंटी मिल गई। Got my point? Facilitator ऐसा किया ऐसा होगा, ऐसा किया ऐसा होगा। You are very smart, you take your call very cautiously my dear friends. And finally life किसकी है? योर्स। बहुत समझदार हो, अपने जीवन का अच्छे निर्णय ले सकते हो। तो सुनने का मन विकसित होगा। कौन सा दोस्त पसंद आता है, जो सलाह देता है वो या सुनता है वो? सलाह देने वाला दोस्त पसंद आता है? खाली सलाह ही सलाह दे रहा है, कभी पसंद नहीं आता है। जो हमारी बात सुने, फैसिलिटेट करता है। दोस्त क्या करता है? फैसिलिटेट करता है। वो प्रॉब्लम बताते हैं ना तो सुनता है। पेरेंट्स को प्रॉब्लम बताई तो पेरेंट्स क्या करता है, मेरे को मालूम है तूने बदमाशी की होगी, मुझे मालूम है तेरे पापा को मैं रोज बोलती हूँ इसका ध्यान रखना, इसको गाड़ी मत दो, कहीं ना कहीं गलती की होगी इसने। <laughs> अब क्लियरली समझ में आ रहा है ना। अब ये वाला फायदा तो लेने के लिए बैठने की जरूरत नहीं है, तो अपना आप ही मिल जाएगा। फायदा कौन सा वाला लेना है हमें, कौन सा वाला लेना है? बच्चों को तैयार करना है। ये वाला फायदा तो अपने आप ही मिल जाएगा। Is it okay? समझ में आ रही है ना बात? नेक्स्ट।